नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं bandy plus के बारे में। जी हाँ, bandy plus क्या है, इसके अंदर कौन सा सॉल्ट कॉम्पोजिशन आता है, क्या साइड इफेक्ट है, क्यों ये प्रिस्क्राइब किया जाता है, कैसे काम करता है और इफेक्टिविटी के बारे में डिटेल में जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। तो बात करते हैं कि ये जो bandy plus है, bandy plus के अंदर कौन कौन सी सॉल्ट एज ए कॉम्पोजिशन मौजूद है। इसके अंदर आता है एल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन, दो अलग अलग सॉल्ट इसके अंदर है, एल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन दोनों से मिला हुआ है और ये bandy plus बनता है। आपको शायद आइवरमेक्टिन के बारे में पता होगा ड्यूरिंग कोविड, जो as a Covid protocol treatment के हिसाब से दिया गया था, मगर ये आइवरमेक्टिन बहुत सालों से मार्केट में है और वो as a anti histamine drug और anti parasite, anti helminthic, sorry anti helminthic drug, but basically ivermectin जो है एक एंटी पैरासिटिक ड्रग, जिसको हम एंटी हेलमिंथिक ड्रग भी बोलते हैं, उसके तौर पे काम करता है, काम आता भी है। तो चलिए आप बात कर रहे थे bandy plus, ये जो दवा है ये किस लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है, किस लिए आखिर ये दिया जाता है। देखो, ये एक एंटी हेलमिंथ ड्रग है, इसके कैटेगरी का नाम है anti helminth. Anti helminth category का मतलब होता है कि हेलमिंथ मतलब ये ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो कि वर्म्स, सिंपल सी भाषा में भाषा में कहे तो वर्म्स आता है, राइट, कीड़ा बोलते हैं इसको। अब कीड़ा शरीर में पाए जाते हैं। बात ये होता है कि हमारे जो आंत होता है ना, लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत, ये है बड़ी आंत की पोर्शन, ये है बड़ी आंत की पोर्शन, ये नीचे ये वाला नहीं, ये छोटी आंत, ये बड़ी आंत की पोर्शन, ये जो बड़ी आंत है यहाँ पे जिसको हम लार्ज इंटेस्टाइन बोलते हैं, यहाँ पे ना कुछ कुछ ऐसा कीड़ा हमें मिलता है जो हम हेलमिंथ ग्रुप के अंदर आता है, वो वहां पे कॉलोनाइज करता है, वहां पे इन्फेक्ट करता है, जिसको हम साइंटिफिक तौर पे पैरासाइट भी बोल सकते हैं। पैरासाइट्स यहाँ पे रहता है। पैरासाइट्स का काम क्या होता है, उसको एक होस्ट चाहिए। होस्ट कौन? यहाँ पे हम, ये बॉडी हमारा होस्ट, और वहां पे कौन रहेगा? वो पैरासाइट रहेगा। पैरासाइट का क्या फीचर होता है, वो होस्ट से न्यूट्रिएंट डिराइव करता है, मतलब होस्ट से कुछ ना कुछ फायदा वो लेता है, मगर होस्ट को वो धीरे धीरे होस्ट को कुछ बेनिफिट मिलना है वो रोक देता है। मतलब मान लो कि आप खाना खा रहे हो, आप खाना खाने के बाद उसको डाइजेस्ट कर रहे हो, उसके बाद उस डाइजेशन के बाद उसको न्यूट्रिएंट को आप एब्जॉर्ब करोगे, राइट, वही चाहिए, फिर तो हमें शरीर में वो आएगा ना, न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन करने के बाद ही शरीर में वो काम में आएगा। मगर वो न्यूट्रिएंट जब वो एब्जॉर्ब करने के जा रहे हो तब ये पैरासाइट से वो न्यूट्रिएंट ले रहे हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, आप खाना खाएंगे मगर फिर भी देखेंगे आपको कुछ हो नहीं रहा है। अब देखेंगे कि डाइजेस्ट कर रहे हो, डाइजेशन में भी कुछ ना कुछ फर्क आएगा, इंडाइजेशन होना बढ़ जाएगा, एसिडिटी वगैरह ये सारे बढ़ बढ़ सकता है। तो उससे क्या होता है, पैरासाइट्स फायदे में रहते हैं। तो पैरासाइट्स को मारने के लिए जो दवा है वही है एंटी हेलमिन्थ्स। एंटी हेलमिंथ प्रकार की जो ड्रग है वो पैरासाइट्स को मार गिराता है, उसको डायरेक्टली खत्म कर देता है और वो खत्म होने के बाद स्टूल से बाहर निकल जाएगा।
अब बात करते हैं bandy plus के इफेक्टिविटी के बारे में। तो देखो, there is no different thought of effectivity, क्योंकि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। आपको जनरली जैसा डोजेज उस हिसाब से इसको इस्तेमाल करना चाहिए। जनरली ये डोजेज दिया जाता है एक in the gap of fourteen days, चौदह दिन की गैप में एक एक करके दो बार एटलीस्ट लेना पड़ता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके शरीर में कितना पैरासाइट्स है या नहीं, उसको कंट्रोल करने के हिसाब से इसको दिया जाएगा। तो डॉक्टर दिखाइए, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के तौर पे इसको इस्तेमाल करें, मगर इसका इफेक्टिविटी लाजवाब है, बहुत अच्छा है। तो चलिए बात करते हैं ये bandy plus की साइड इफेक्ट के बारे में। ये bandy plus अगर ज़रूरत से ज़्यादा कोई ले लेता है तो कुछ ओकेशन में ना स्टमक पेन होता है, मतलब आपकी ये स्टमक एरिया में दर्द होता है, ठीक है। स्टमक पेट, सिंपली लोग बोलते हैं पेट में दर्द है। अब पेट के निचले हिस्से में या फिर ऊपर हिस्से में, दोनों जगह पे ही दर्द हो सकता है। और उसके साथ साथ ज़्यादा लेने से डायरिया भी हो सकता है। कभी कभार जब ये पैरासाइट मर जाएगा तो उसका जो कंपोनेंट, अगर बहुत ज़्यादा पैरासाइट हो चुका है तो वो मरने के बाद वो डायरिया एक कॉज कर सकता है, डायरिया, एपिसोड ऑफ डायरिया हो सकता है। तो ये एपिसोड ऑफ डायरिया आप समझ लो इसमें हो, या फिर आप समझ लो कि इससे एक स्टमक पेन होना, ठीक है, और उसके साथ साथ नॉजिएटेड टेंडेंसी, मतलब एक उल्टी जैसा फीलिंग आना, ये सारे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that जो कॉमन साइड इफेक्ट किसी भी ड्रग से हो सकता है वो सिंपल सी बात है, वो क्या है, वो एलर्जी। अगर आप एलर्जेटिक हो आइवरमेक्टिन से, अगर आप एलर्जेटिक हो एल्बेंडाजोल से, तो एलर्जी हो सकता है, क्योंकि इस ड्रग में, इस दवा में एल्बेंडाजोल है और आइवरमेक्टिन है, ठीक है। तो अगर नहीं है तो बाकी सारी चीज़ तो सही है, बहुत अच्छा काम करेगा। अब बात करते हैं ये bandy plus की सब्सटीट्यूट ब्रांड के बारे में। अगर bandy plus नहीं मिल रहा है तो कौन कौन सी दवा आप ले सकते हो? वह है जेंटेल प्लस, वह है मेबेक्स प्लस, वह है बेंडेक्स प्लस। ये अलग अलग तीन प्रकार की जो ड्रग के नाम हमने बताए वो सारे इंडियन कॉम्पोजिशन है, अलग अलग ब्रांड नेम्स है, आप ट्राई करके देख सकते हो। सेम सॉल्ट कॉम्पोजिशन आपको मिलेगा और काम भी ठीक तरीके से करता है।